Hi everyone, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. हम पढ़ रहे हैं टेंसेस और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पास्ट टाइम। और पास्ट टाइम में हम क्या-क्या पढ़ेंगे? Simple past, past continuous, past perfect और past perfect continuous. Third standard के लिए आपको परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस में अभी जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके कोर्स में नहीं होगा वो। But if you would want to, you can always learn this, क्योंकि knowledge is always good. Yes, knowledge is power. So now guys, when I talk about past time, हम बात करने वाले हैं simple past tense की। Simple past tense, ठीक है। इसके पहले हम एक काम करते हैं, हम चलते हैं हमारे प्रेजेंट टाइम में। प्रेजेंट टाइम क्या था? प्रेजेंट टाइम था मैं खाता हूं। रिमेंबर सिंपल प्रेजेंट, मैं खाता हूं। तो सिंपल पास्ट क्या हो जाएगा? मैं खाता था, बस दैट्स इट, यही डिफरेंस है। अब कौन से वर्ड्स होते हैं जो आपको बताते हैं कि मैं सिंपल में मतलब प्रेजेंट में हूं या पास्ट में हूं? अगर मैं इसको English में लिखूं तो ये होगा आई ईट, आई ईट, मैं खाता हूं, आई ईट। क्या किया है मैंने? सब्जेक्ट और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया है। अगर कोई सेंटेंस में आगे कुछ है तो दैट्स इट। या मैं लिख देती हूँ यहाँ पे I eat food, sounds better, ठीक है। मैं खाता था। अब यहां बस इतना करना है, यहां मैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म की जगह वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज करूंगी। आई एट फूड, मैंने खाना खाया था, मैं खाया था, दैट्स इट, ठीक है। तो इसलिए मैंने एक छोटा सा कंपैरिजन दिया है सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट का, ताकि हर चीज रिवाइव हो जाए। जब हम सिंपल पास्ट की बात करते हैं तो सिंपल पास्ट होता है मैं ये काम करता था, मैं ये, मैं गाता था, मैं सोता था, या मैं खा, मैंने खाया था। तो ये है आपका जो इनडेफिनेट या सिंपल टेंस की जब हम बात करते हैं पास्ट की, तो ये वर्ड सुनाई देते हैं हमको, ठीक है। अब यहां पे देखते हैं, simple past tense is used to narrate an action of the past. मतलब जब भी आप पास्ट की बात करते हो, पास्ट की किसी भी चीज के बारे में बात करते हो, तब अपन यूज करते हैं simple past tense, ठीक है। I saw a movie yesterday, मैंने कल एक मूवी देखी थी। You create a play yesterday, तुमने कल एक प्ले क्रिएट किया था। Last year I travel to Japan, last year मैंने जापान में, मतलब मैं जापान गया था, मैंने ट्रैवल किया था। दे स्लेप्ट, वो सो गए।
She washed her car, उसने अपनी कार धोई थी। That's it. तो यहाँ पे अभी हम स्ट्रक्चर तो देखेंगे, लेकिन पहली चीज हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? सारी चीजें जो हो चुकी हैं, actions which have already been completed in the past. The thing is, अब इनका अभी कोई लिंक नहीं है प्रेजेंट से, ठीक है। जब हम पास्ट पर, जब हम प्रेजेंट परफेक्ट की बात करते हैं तो वो भी यही होता है ना। प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब क्या होता है? जैसे मैंने लिखा I have, I have lost my book, ठीक है। मैंने एक सेंटेंस लिखा है I have lost my book. हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पढ़ चुके हैं। ये परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है जिसमें आ रहा है आपका सब्जेक्ट, फिर हैव आ रहा है और फिर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आ रहा है। इसका मतलब क्या होता है? मेरी जो किताब है वो खो चुकी है, मेरी किताब खो चुकी है। सिंपल। अब अगर मैंने बोला आई लॉस्ट माय बुक, ये है एक simple past tense, मेरी किताब खोई थी, मेरी किताब खोई थी। अब इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है? ये एक simple past है और ये एक प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये होता है, जब हम simple past की बात करते हैं, मेरी किताब खोई थी, अब उसके बाद वो मिल गई, उसके बाद वो नहीं मिली, प्रेजेंट सिचुएशन में स्टेटस क्या है, बुक है या बुक नहीं है, हमें नहीं पता। लेकिन जब मैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की बात करती हूँ तो I have lost my book का मतलब ये होता है कि मेरी बुक खो चुकी है और ये जो स्टेटस है कि वो नहीं मिल रही है वो अभी भी ट्रू है, मतलब एज ऑफ नाउ भी मुझे मेरी बुक नहीं मिल रही है। तो जो पास्ट में हुआ वो एज ऑफ नाउ भी ट्रू है। लेकिन अगर मैंने बोला आई लॉस्ट माई बुक, अरे मेरी बुक घूम गई थी, उसके बाद मिल गई, उसके बाद फिर घूम गई, या उसके बाद तुमने किसी को डोनेट कर दी, उसके बाद का स्टेटस नहीं पता। तो simple past tense सिर्फ आपको ये चीज बताता है कोई एक चीज जो कि पास्ट में हुई थी, उसका प्रेजेंट से कोई कनेक्शन नहीं होता। Okay, now let's look at the structure. Structure क्या होता है? आप लेते हो सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद लेते हो वर्ब का सेकेंड फॉर्म और आपका रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। मतलब जैसे कि जब मैं सिंपल प्रेजेंट की बात करती हूं तब मैं क्या बोलती थी, सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है प्लस आपका ऑब्जेक्ट आता है। जब मैं past tense की बात कर रही हूं, मैं जब simple past की बात कर रही हूं, तब आ गया आपका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म आएगा और आ जाएगा आपका ऑब्जेक्ट। ठीक है, जैसे कि देखते हैं Katie Katie worked in that office for almost four years. उसने उस ऑफिस में चार साल काम किया था, अब वो उसमें काम नहीं करती, ये पास्ट की बात है। तो हमने लिखा है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आया आपका वर्ब और वर्ब का हमने लिया है सेकेंड फॉर्म। तो जैसे यहाँ पे है वर्क, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्कड और वर्कड। तो यहाँ पे आपका जो है ये है वर्ब का सेकेंड फॉर्म और ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या यूज किया है, worked. Katie worked in that office for almost four years. He passed the test, उसने वो टेस्ट पास किया था, मतलब उस वह वह टेस्ट पास, उसने वो टेस्ट पास किया था, मतलब वो पास्ट की बात है, ये टेस्ट वो पास कर चुका है, ठीक है, पास किया था। यहाँ हमने सब्जेक्ट लिया, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म लिया और उसके बाद हमने हमारा ऑब्जेक्ट ले लिया। We went for the movie yesterday. We went for the movie yesterday. Now we is the subject. Went, went क्या है, अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकेंड फॉर्म एंड वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो जब हम गो की बात करते हैं, first form is go, second form is went and the third form is gone. तो इसीलिए हमने क्या यूज किया, we went for the movie yesterday. We went for the movie yesterday. I subject, studied, मेरा वर्ब का second form study, studied, studied. I studied at the Canada University. मैंने कनाडा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करी थी, सिंपल, या पढ़ाई की थी। तो मैंने कोई काम किया था, मैं इस वक्त मैं ये नहीं बोल रही हूँ मैं कर रही थी, कर चुकी थी, सिंपल मैंने वहां पे पढ़ाई करी थी। तो यहाँ पे प्रेजेंट से कहीं कोई आपका इन्वॉल्वमेंट नहीं है, आप सिर्फ ये बता रहे हो आपने पास्ट में एक एक्टिविटी की थी, आप उसके बारे में डिस्कस कर रहे हो, दैट्स इट, ठीक है। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देख के इसको समझते हैं। I worked last night, कल रात को मैंने काम किया था। I worked last night. I है मेरा सब्जेक्ट, वर्क का सेकेंड फॉर्म आ गया वर्कड और उसके बाद rest of the subject, rest of the sentence structure क्या है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस मेरा ऑब्जेक्ट, ठीक है। I ate the entire piece of cake, मैंने केक का पूरा पीस खाया था। आई एट, ईट का क्या होता है, ईट, Ate, eaten, right? Eat, ate, eaten. तो यहाँ पे मुझे सेकेंड फॉर्म यूज करना है। Shruti liked to play badminton every morning. Shruti को हर सुबह बैडमिंटन खेलना अच्छा लगता था। पास्ट की बात हो रही है, तो श्रुति एक सिंगुलर है, लाइक्ड। अब यहाँ पे वो फंडा नहीं है कि आपको सिंगुलर के साथ एस लगाना है, प्लूरल के साथ ई एस लगा, मतलब एस नहीं लगाना, यहाँ कुछ नहीं है, हर किसी के साथ एक ही लगेगा। The lady thanked her, lady ने उसे थैंक यू बोला। They ate some rice and curry for dinner, उन्होंने डिनर में कुछ राइस और करी खाया था। सिंपल, दैट्स इट। क्या करना है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब का second form plus object. Okay, now we will see कि अगर मान लो मुझे नेगेटिव करना है तो मैं क्या करूंगी। तो we will see it here. I ate food, I ate food मतलब मैंने खाना खाया था, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे पास आता है मेरा वाव वर्ड डिड। जैसे कि जब मैं सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करती थी तब मैं यूज करती थी डू और डज। सिमिलरली जब मैं पास्ट की बात करती हूँ तब मुझे यूज करना है डिड। तो अब जब मुझे इसका नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो मैं अपने सब्जेक्ट के बाद क्या करूंगी, आई डिड नॉट. अब भाई डिड में तो ऑलरेडी डी आ रहा है। आपको याद है जब हमने प्रेजेंट टेंस पढ़ा था तो डज आता था तो हम वर्ब में से एस हटा देते थे क्योंकि उसमें ऑलरेडी एक था। सिमिलरली यहाँ पे डिड मतलब वो ऑलरेडी बता रहा है मैं past tense का हूँ, तो मुझे एक और बार वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज करने की जरूरत नहीं है। तब मैं क्या बोलूंगी, I did not eat food, ठीक है, I did not eat food. तो यहाँ पे मुझे बिल्कुल जरूरत नहीं है कि मैं यहाँ पे फिर से बताऊं कि अरे मैं तो past tense का हूं। वो बता दिया उसने, इसने बता दिया भाई हम past tense के हैं, खत्म, ठीक है। अब मुझे जैसे कि मान लो ही और शी की अगर मैं बात करूं तो कैसे होगा, आई की जगह होता he ate food, he ate food, तो ये क्या हो जाएगा, he did not eat food. अब यहाँ पे आई हो, यू हो, वी हो, दे हो, कोई भी प्रोनाउन हो, आपका ये चेंज नहीं होगा, ये चेंज नहीं होगा, ये हर चीज के साथ सेम रहेगा। simple past सबसे सिंपल एक्सरसाइज है, ठीक है। तो यहाँ आई एट फूड, बस वर्ब का सेकंड फॉर्म हमें पता होना चाहिए। I ate food, I did not eat food, he ate food, he did not eat food, they ate food, they did not eat food. एक चीज जो बच्चे बहुत ही ज्यादा गलती करते हैं, हमेशा यूज करते हैं डिड को और डिड के साथ यूज करते हैं वर्ब का second form. Ma'am I did not putted, एक तो पुटेड होता नहीं है, फिर भी डिड नॉट और पुटेड पता नहीं क्यों मजा आता है। Ma'am I did not hurted him, हर्टेड भी कोई वर्ड नहीं होता। लेकिन I did not thanked, I did not came, I did not अगर यूज कर रहे हो तो फिर उसके बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म कभी नहीं आएगा। It's a blunder, don't do that, ठीक है। अगर मैं डिड यूज कर रही हूं, मान लो मैंने यहाँ पे लिखा होता दे केम, वो लोग आए थे, दे केम। अब अगर मुझे बोलना है वो नहीं आए तो मैं बोलूंगी they did not come, they did not come, ठीक है। अब यहाँ पे did not, यहाँ मैंने केम बोला था, यहाँ मैं कम बोलूंगी। अब मुझे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही यूज करना है। अगर मैं कभी भी नेगेटिव सेंटेंस यूज कर रही हूँ, did use कर रही हूँ, तो उसके बाद जो मेरा मेन वर्ब होगा वो सिंपल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, जैसे कि subject plus did not, verb का फर्स्ट फॉर्म और बाकी आपका सेंटेंस। अब देख लेते हैं, I did not work last night, ठीक है। सेंटेंस क्या था? I worked last night. तो जब नेगेटिव बनाया तो ये वर्कड में से ईडी चला गया, क्योंकि ये डी हमें ऑलरेडी बता रहा है मैं past tense का हूं। I did not work last night. I did not eat the entire piece of cake, मैंने पूरा पीस नहीं खाया था। I did not के बाद एट नहीं आया, it's eat. Okay. Shruti did not like, did आ गया तो अपन ने लाइक्ड नहीं बोला। Shruti did not like to play badminton every morning. The lady did not thank her. देखो सारी जगह जो आपका वर्ब है उसका फर्स्ट फॉर्म यूज किया है हमने, हर जगह वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया है। क्यों फर्स्ट फॉर्म यूज किया है? क्योंकि हम ऑलरेडी बता चुके हैं यूजिंग द वर्ड did कि हम पास्ट टाइम की बात कर रहे हैं, हमें दो, दस बार बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हम देखते हैं question statement. So this is very easy, ठीक है। अगर मैंने बोला they played, they played cricket, मतलब उन्होंने क्रिकेट खेला था, दे प्लेड क्रिकेट। अगर मुझे इसमें क्वेश्चन बनाना है तो मुझे, अब मेरे पास यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं जो मैं उठा के सब्जेक्ट के सामने रख दूंगी, तो ऑब्वियसली मुझे यूज करना पड़ेगा did. Did they play cricket, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या समझना है, क्रिकेट को क्या हो गया, ये है क्रिकेट। अब यहाँ पे क्या समझना है, मैंने यूज किया है डिड, तो मैंने अपने वर्ब में से ईडी हटा दिया और लिखा है प्ले, ठीक है। Did they play cricket, okay. अब यहाँ पे चाहे आई हो, यू हो, वी, ही, शी, सब में did he use होगा, कोई डिफरेंट फॉर्म्स नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मान लो मैंने लिखा होता I slept, I slept, मैं सो गया था। अब इसका क्वेश्चन क्या होगा? I did I sleep, क्या मैं सोया था? Did I sleep. अच्छा, इस क्वेश्चन, इस सेंटेंस का नेगेटिव क्या हो जाएगा? I slept, इसका हो जाएगा I did not sleep. ठीक है, are we clear with this? चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो यहाँ पे अब हम आगे बढ़ते हैं। अभी हम करेंगे अपना ये, हम देख लेते हैं इंट्रोगेटिव के कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। Did I work last night, क्या मैंने लास्ट नाइट काम किया था? Did I eat the entire piece of cake, क्या मैंने पूरा केक का पीस खा लिया था? Did Shruti like to play badminton in the morning, क्या उसे सुबह बैडमिंटन खेलना पसंद आता था? Did the lady thank her, क्या उसने, वो लेडी ने उसको थैंक यू बोला? So that is it. Now ये रहा हमारा nutshell. So let's see, subject I, अब we don't have any auxiliary verb in simple positive sentences. हम यहाँ उन सेंटेंसेस की बात करें जहां हमारे पास ऑक्सिलरी वर्ब नहीं है। सिंपल टेंस में भी कुछ वर्ड्स होते हैं, कुछ सेंटेंसेस होते हैं जहां आप ऑक्सिलरी वर्ब्स को यूज करते हो, जो हम आगे देखेंगे। I went to school, मैं स्कूल गया था। You worked very hard, तुमने काफी मेहनत की थी। शी, अब जब मेरे को यहाँ पे नॉट लगाना है तो ये ऑक्सिलरी वर्ब did आ जाएगा, उसके बाद मैं लगाऊंगी नॉट और फिर आएगा मेरा मेन वर्ब जिसका आएगा फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, she did not go with me, वो मेरे साथ नहीं गई थी। We did not work yesterday, हमने कल काम नहीं किया था। Did you, अब क्वेश्चन देख रहे हैं तो क्या हो गया, डिड यहाँ आ गया, सब्जेक्ट यहाँ आ गया। Did you go to London, क्या तुम लंदन गए थे? Did they work at home, क्या उन्होंने घर पे काम किया था? ओके, सो ये रहे आपके सेंटेंसेस। जब हम अफर्मेटिव की बात करते हैं, हर जगह हमने वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया है। I walked, you walked, he walked, we walked, they walked. लेकिन जैसे ही हम नेगेटिव या इंटरोगेटिव में आते हैं, क्योंकि डिड आ जाता है पिक्चर में, फिर आ जाएगा I did not walk, you did not walk, he did not walk, we did not walk, they did not walk. Similarly did आ गया तो we walk, हर जगह आपने देख लिया कि अब आप सेकेंड फॉर्म यूज नहीं करोगे। ठीक है, अब आता है पास्ट सिंपल में। अभी तो हमने वो सेंटेंसेस देखे जिसमें आपके पास कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं था, लेकिन मान लो आपके पास हेल्पिंग वर्ब हो, तब क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वाज और वर, वर्ब का सेकेंड फॉर्म और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। अब हम कुछ सेंटेंस देख के समझते हैं। Subject, he was a good human being, वो एक अच्छा आदमी था। ठीक है, वह एक अच्छा आदमी था। यहां पे मेरा हेल्पिंग वर्ब आ रहा है सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट के बाद ही लगता है हेल्पिंग वर्ब। ठीक है, They were there, वो लोग वहां थे। They were there, subject plus was और were plus rest of the sentence. अब हमें ये पता है हमारे पास दो हेल्पिंग वर्ब होते हैं पास्ट में, एक होता है वॉज, एक होता है वर। आई के साथ और हर सिंगुलर के साथ आपका लगता है वॉज। ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ लगता है आपका वॉज। आई के साथ भी वॉज आता है। वर किसके साथ आता है? यू के साथ आता है और किसी भी प्लूरल के साथ आता है, जैसे और दे हो गया और वी हो गया, इन सब के साथ क्या आता है? वर आता है। तो हमने यहाँ पे we use किया तो वी के साथ आया were in Japan last month, हम लास्ट ईयर जापान में थे। I was stupid to answer that, मैं स्टूपिड था, मुझे वो आंसर नहीं करना चाहिए था। अब हम इसके कुछ सेंटेंसेस देखेंगे। आई के साथ क्या आता है? Was. I subject, was helping verb, tired, tired मतलब मैंने अपने वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज किया है। I was tired the other day, उस दिन मैं थका हुआ था। You were praised there, वहां तुम्हारी तारीफ हुई थी। यू के साथ आ जाएगा वर, प्रेज का आ गया second form. We were crowned together, हम दोनों को एक साथ जो था क्राउन मिला था। सो वी के साथ आ गया वर, क्राउन का बन गया crowned, second form together. They were stuffed badly, उन्हें बहुत बुरी तरीके से भरा गया था। सो दे के साथ आएगा प्लूरल वर और स्टफ का हो गया स्टफ्ड, वर्ब का second form. He was bored at the meeting, वो मीटिंग में बोर हो गया था। तो ही के साथ आ गया वॉज और बोर का बन गया बोर्ड। ठीक है, अब मुझे अगर इसी का नेगेटिव बनाना है तो क्या होगा? जब हेल्पिंग वर्ब होता है तो, तो नेगेटिव बनाना बहुत ईजी है, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगा दो not. So I was not tired the other day, you were not praised there, we were not crowned together, they were not stuffed badly. क्या किया है मैंने? आई सब्जेक्ट, वाज मेरा हेल्पिंग वर्ब, बस वाज के बाद लगा दिया, वर के बाद लगा दिया, वर के बाद लगा दिया, वर के बाद लगा दिया। ठीक है, अब क्वेश्चन बनाना है तो क्या करोगे? अगर क्वेश्चन बनाना है तो जैसे ये सेंटेंस था, वाज का लगा दो सब्जेक्ट के पहले, was I tired the other day, were you praised there, were we crowned together, were they stuffed badly, was he bored at the meeting. ठीक है, तो ये हो गया हमारे क्वेश्चन स्टेटमेंट्स। क्या स्ट्रक्चर है भाई? पहले लगा दो हेल्पिंग वर्ब, फिर बाकी सब सेम, सब्जेक्ट आ जाएगा, वर्ब का सेकंड फॉर्म आ जाएगा एंड दैट्स इट। ठीक है, अब हम आते हैं यहाँ पे, जैसे कि आई, ही, she, it, इन सब के साथ आएगा वॉज here. हम सब यहाँ थे, हम यहाँ थे, मैं यहाँ था, मतलब सिंगुलर की बात करें, मैं यहाँ था, तुम यहाँ थे, वो यहाँ थी। उसके बाद यू, वी और दे के साथ आता है were in London. I, he, she, जब नेगेटिव की बात कर रहे हैं तो इन सब के साथ सिंपल वॉज नॉट आ जाएगा। प्लूरल और यू के साथ वर नॉट आ जाएगा। क्वेश्चन में आपका हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट आ जाएगा। सिमिलरली प्लूरल है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगा और फिर सब्जेक्ट आ जाएगा। Don't forget to put a question mark if there is a question statement. ठीक है, अब भाई हम आगे बढ़ते हैं। इतना समझ में आया होगा, है ना। Simple past में जब हम इररेगुलर वर्ब्स की बात करते हैं, जैसे अभी मैंने बोला कि जैसे गो होता है तो गो, वेंट और गॉन हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर डिस्ट्रॉय है या क्लीन है, मान लो क्लीन, क्लीन्ड, क्लीन्ड, तो जब ये जो वर्ड्स होते हैं जिसमें वर्ब का, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो जब सेकंड और थर्ड फॉर्म जो होते हैं सिमिलर होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं रेगुलर वर्ब्स। लेकिन बहुत सारे ऐसे वर्ब्स होते हैं जिसमें ये लोग सिमिलर नहीं होते हैं, इनफैक्ट इनका पूरा फॉर्म चेंज हो जाता है, उनको याद रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो, उन वर्ड्स को कहते हैं हम इरेगुलर वर्ब्स, ठीक है। जैसे कि he went to a club last night, went is the past form of go, go went second form हो गया। Did he go to the cinema last night, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ did use किया है तो मैं वेंट को कर दूंगी गो, अब मैं वापस वेंट नहीं लिखूंगी। He did not go to bed early last night, again क्योंकि मैंने did use किया तो मैंने इसको गो कर दिया, ये मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, ठीक है। We have got more examples. We gave her a doll for her birthday, उसके बर्थडे पे हमने उसे एक डॉल दी थी। They did not give John their new address, उन्होंने जॉन को अपना नया एड्रेस नहीं दिया। Did not के साथ गिव आएगा, गेव नहीं आएगा। Did Barry give you my passport, क्या बैरी ने तुम्हें मेरा पासपोर्ट दिया? डिड के साथ भी गिव आएगा। ओके, अब यहाँ पे है हमारे पास कुछ और एग्जाम्पल्स, इससे पास्ट हमारा एकदम क्लियर हो जाएगा। फिर हम पढ़ेंगे इसके यूजेस। आई सब्जेक्ट लिव्ड, मैं रहता था, in that house when I was young, मैं उस घर में रहता था जब मैं छोटा था। He did not like the movie, उसे वो मूवी पसंद नहीं आई। Guys what we have to see here is, जैसे अब मेरा ये एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो पॉजिटिव स्टेटमेंट के साथ मैंने सब्जेक्ट यूज किया, वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया and rest of the sentence. ये एक नेगेटिव स्टेटमेंट है, he did not like the movie और he didn't like the movie, तो इसमें मैंने सब्जेक्ट के बाद did not use किया है और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया है और rest of the sentence. What did you eat for dinner, ये एक क्वेश्चन स्टेटमेंट है। What did you, तो यहाँ पे भी आपका पहला आएगा डिड, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और rest of the sentence. John drove to London on Monday, ये एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो जॉन ड्राइव का हो गया ड्रोव और बाकी का sentence. Mary did not go to work yesterday, Mary did not go to work yesterday, तो यहाँ पे हमने मैरी लिखा प्लस did not आया, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आया जो है गो और बाकी का sentence. Did you play tennis last week, क्या तुमने लास्ट वीक टेनिस खेला था? तो इसके लिए क्या हो गया, वर्ब जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है उसे हम पहले लेके आ जाएंगे, डिड, फिर आ गया सब्जेक्ट, फिर आ गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और rest of the sentence. I was at work yesterday, कल मैं काम पे थी। अब यहाँ पे मेरे पास हेल्पिंग वर्ब है, मुझे अगर इस सेंटेंस का नेगेटिव बनाना है तो मैं बोलूंगी I was not at work yesterday, और अगर इसका क्वेश्चन बनाना है तो मैं हेल्पिंग वर्ब को उधर लेके चले जाऊंगी और क्या बोलूंगी, was I at work yesterday. We were not late, ठीक है, for the train, we were not late for the train. अब इसका नेगेटिव बनाना है, पॉजिटिव बनाना है तो क्या हो जाएगा, नॉट हट जाएगा, we were late for the train. और अगर मुझे इसका क्वेश्चन बनाना है तो क्या हो जाएगा, were we late for the train, ठीक है। I hope we have got this much. अब हमें देखना है कि हम ये past tense को यूज कहाँ करते हैं। पहली चीज होती है to express an action completed in the past. कोई भी, ये बेसिक है, कोई भी एक ऐसा एक्शन जो पास्ट में कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। जैसे ये आपका है टाइमलाइन हो गई, तो ये एक्शन यहाँ पे खत्म हो चुका है, प्रेजेंट के साथ इसका कोई लिंक नहीं है। एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि she left the college last year, उसने लास्ट ईयर कॉलेज छोड़ दिया था, तो अभी से कोई मतलब नहीं है। Our team defeated the rival team yesterday, कल हमारी टीम ने, जो हमारी राइवल टीम है, जो कॉम्पिटिट, जिससे हमारे साथ कंपटीशन हो रहा था, उस टीम को हमने हरा दिया। I received her letter a week ago, I received her letter a week ago, मेरे को उसका लेटर एक हफ्ता पहले मिला था। I saw a movie yesterday, कल मैंने एक मूवी देखी थी। I did not see a play yesterday, कल मैंने एक प्ले नहीं देखा था। Last year I travel to Japan, last year I did not travel to Korea. Did you have dinner last night? She washed her car, he did not wash his car. Okay, Now what we have to see is second चीज, जब भी मैं अपनी पास्ट की हैबिट की बात करती हूँ, जैसे कि बचपन में मैं खूब सारे चॉकलेट्स खाया करता था, so I ate a lot of chocolates when I was young. तो जब भी मैं पास्ट की हैबिट की बात कर रही हूँ जो पास्ट में ही रह गई है, अब नहीं होती, ठीक है। जैसे कि every morning Gandhi ji went for a walk, ठीक है। अब गांधी जी ही नहीं है तो फिर ये तो अभी हो ही नहीं सकता, तो every morning Gandhi ji went for a walk. Went, second form of verb. During those days I ate at 10 P M. अरे उन दिनों में मैं 10 बजे ही खाना खा लेता था। मतलब एक आप हैबिट की बात बता रहे हो जो कि पास्ट की बात है। I went to bed early when I was in school. जब मैं स्कूल में था तब मैं वेंट टू बेड मतलब मैं जल्दी सोने चले जाता था। I studied French when I was a child. जब मैं छोटी थी तब मैं फ्रेंच पढ़ती थी, एक हैबिट है। He played the violin. उस वक्त वो वायलिन बजाया करता था। He did not play the piano. वो तब पियानो नहीं बजाता था, हो सकता है अब बजाता है। Did you play a musical instrument when you were a kid? तो ये आ गया आपका क्वेश्चन। अब हम थर्ड देखते हैं यूज कहाँ होता है। To express an action that took place over a period of time in the past. मतलब कुछ टाइम तक पास्ट में एक एक्शन हुआ था, फिर वो पूरा जो था एक्शन अब खत्म हो चुका है, अभी कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन एक पीरियड तक वो हुआ था। जैसे कि मैं ब्राजील में दो साल रहा था, तो एक पीरियड ऑफ टाइम है, पास्ट में चालू हुआ था, दो साल तक वो रहा, लेकिन अब अब नहीं रहता। तो I lived in Brazil for two years. उसके बाद क्या है, Shauna studied Japanese for five years. उसने जापानीज लैंग्वेज पांच साल के लिए पढ़ी थी। They sat at the beach all day. वो लोग दिन भर बीच पे बैठे थे। They did not stay at the party the entire time. वो पूरे टाइम पार्टी में नहीं थे। We talked on the phone for thirty minutes. हमने थर्टी मिनट्स बात की। तो यहाँ पे ये जो पास्ट टाइम है, यहाँ पे कुछ थर्टी मिनट्स आपने बात करी, जो पास्ट में चालू हुआ और पास्ट में ही खत्म हो गया, अभी से इसका कोई मतलब नहीं है। I worked in a school from 2000 से 2002. सिमिलरली यहाँ 2000 से लेके 2002 तक आपने एक स्कूल में काम किया, ठीक है। ये पास्ट में चालू हुआ, पास्ट में खत्म हो गया, प्रेजेंट से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है to express a series of completed actions in the past. अब क्या है, पास्ट में जरूरी नहीं एक ही काम हुआ होना, तो उसने नहाया था, फिर वो तैयार हुई थी और फिर वो मंदिर चली गई थी। तो ये क्या है, ये तीन एक्शंस हैं जो पास्ट में ही चालू हुए थे और पास्ट में ही खत्म हुए। तो जब हम एक सीरीज ऑफ एक्शंस की बात करते हैं तब भी हम past tense यूज करते हैं। जैसे कि first I got up, Then I had breakfast. तो पहले मैं उठा था, फिर मैंने ब्रेकफास्ट किया। तो पहले आप उठे और फिर आपने ब्रेकफास्ट किया। On Sunday my brother and I went to a nice lake. तो पहले क्या हुआ, हम लोग एक अच्छे से लेक गए। There we met our friends, वहां हम अपने फ्रेंड्स से मिले। We swam in the warm water and played volleyball in the afternoon. तो यहाँ फोर इवेंट्स हुए हैं। पहले तो वो लोग एक लेक पे गए, वहां अपने फ्रेंड्स से मिले, फिर वहां उन्होंने स्विम किया और उसके बाद उन्होंने वॉलीबॉल खेला। I finished work, walked to the beach and found a nice place to swim. Swim. तो मैंने अपना काम खत्म किया। I finished work, walked to the beach, मैं बीच तक गया and found a nice place to swim, और नहाने के लिए, स्विम करने के लिए मैंने एक अच्छी सी जगह ढूंढी। He arrived from the airport at 8. वो एयरपोर्ट से एट ओ क्लॉक आया था। Arrived past form. Checked into the hotel at 9. Hotel में चेक इन कब किया उसने? Checked in 9 o'clock. Met the others at 10 o'clock. और फिर बाकी लोगों से कब मिला वो? 10 बजे मिला। देखो सारे के सारे जो आपके मेन वर्ब्स हैं वो पास्ट फॉर्म में, क्योंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं। Did you add flour, pour in the milk and then add the eggs? अब कोई रेसिपी की बात कर रहा है तो उसने क्या पूछा, क्या तुमने पहले आटा ऐड किया, उसके बाद उसमें दूध मिलाया और उसके बाद एग्स ऐड किए थे? तो सपोज आप पैनकेक्स बनाने की बात कर रहे हो तो पैनकेक्स में क्या होता है, ऐसे ही होता है। तो उसने वो पूछा है पहले क्या तुमने ये पहले ऐड किया था, फिर ये किया था, फिर ये किया था। तो हम एक सीरीज ऑफ इवेंट्स की बात कर रहे हैं, तो उसमें भी हम simple past time past tense use करेंगे। नेक्स्ट क्या होता है, use to describe past facts और generalizations which are no longer true. This is similar to use to. मतलब उस वक्त मैं पेड़ पे चढ़ा करती थी, उस वक्त मैं झूठ बोला करती थी। तो चीजें जो पास्ट में हुआ करती थी, जनरल चीजें, लेकिन जो आज नहीं होती हैं, जैसे कि she was shy as a child but now she is very outgoing. जब वो पहले बचपन में, जब वो मतलब बेसिकली जब वो छोटी थी तब वो बहुत ही शर्मीली थी, बहुत शाय थी, लेकिन अब वो बहुत आउटगोइंग है, मतलब अब वो काफी जो है लोगों से मिलती जुलती है। He did not like tomatoes before, पहले उसे टोमेटोज पसंद नहीं थे, अब जनरल बात कर रहे हो। Did you live in Texas when you were a kid? क्या तुम जब छोटे थे तुम टेक्सास में रहते थे? People paid much more to make cell phone calls in the past. अब ऑब्वियसली पहले, आज आपका जो कॉल्स हैं मोस्टली आप फ्री में कर लेते हो, व्हाट्सएप कॉल कर लेते हो, लेकिन पहले लोगों को एक एक कॉल के लिए काफ़ी पैसे देने पड़ते थे। ये क्या है? ये एक जनरलाइज्ड फैक्ट है।
तो जो चीज़ पहले हुआ करती थी अब नहीं होती। जैसे कि पहले लोग चूल्हे में खाना बनाया करते थे, मतलब पूरा जो ईंट रख के और आप लकड़ियां रख के जलाते हो, तो पहले लोग चूल्हे में खाना बनाया करते थे। अभी भी बहुत लोग चूल्हे में बनाते हैं। I am talking about like suppose I talk about my family, so long back मेरी फैमिली भी चूल्हे में खाना बनाया करती थी। इट यूज टू, तो आप यूज टू की जगह simple past भी यूज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, एक्सरसाइज आ गई। So let's begin. Simple past कर रहे हैं, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये कब? जब आपके पास हेल्पिंग वर्ब नहीं है। लेकिन अगर आपके पास हेल्पिंग वर्ब है तब क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस वॉज या वर और प्लस आपका वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसे हम याद रखेंगे। Last year I dash my holiday in Ireland. Last year मैंने अपनी जो आ, मेरी जो हॉलीडेज थी वो मैंने आयरलैंड में स्पेंड की थी। तो यहाँ पे स्पेंड का सेकेंड फॉर्म क्या होगा एंड किस तरीके से लिखेंगे, आई के साथ क्या आएगा, it dash. अब बी का पास्ट फॉर्म क्या होता है, बी का पास्ट फॉर्म होता है वॉज या वर, ठीक है। I dash around by car with two friends and we dash lots of interesting places. मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ कार में ट्रैवल किया और हमने बहुत सारी जगह देखी। In the evenings we usually dash to a pub. Evenings में हम यूजुअली जो थे पब्स जाया करते थे। One night we even dash some Irish dances. एक रात हमने आयरिश डांसेस भी सीखे थे। तो अब यहाँ पे देखो, last year I spent, spent जो होता है वो होता है सेकेंड फॉर्म होता है वर्ब का, फर्स्ट फॉर्म होता है स्पेंड, सॉरी स्पेंड जो होता है spent second form, spend first form, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आ गया spent. I spent my holiday in Ireland, it was great. Be का सेकेंड फॉर्म क्या होता है, was. I travelled around by car with two friends, और मैंने हमने बहुत सारी जगह देखी, विजिटेड। इन द इवनिंग्स हम पब जाते थे, went to pub. One night we even learned some Irish dances, ठीक है। सो, अब ये जो है we dash very lucky with the weather. हम वेदर जो था बहुत अच्छा था तो हम उस मामले में बहुत लकी थे। तो बी के जो दो फॉर्म होते हैं, एक होता है वॉज और एक होता है were when we talk about past. We क्या है, we plural है, तो इन दोनों में से क्या आएगा, वर आएगा।
It dash rain a lot, ज्यादा बारिश नहीं हुई थी। जब नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो हमें क्या यूज करना पड़ता है? Did not. Okay, तो क्या होगा? It did not rain a lot. But we dash some beautiful rainbows, हमने देखे थे, we saw, सी का क्या हो जाएगा? Saw. Where dash spend you your last holiday, तुमने अपनी लास्ट हॉलीडे कहाँ स्पेंड की थी? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Where did you spend your last holiday. So ये रहे आपके आंसर्स, ठीक है। So are we clear with this much? Now in our next video we are going to learn, ठीक है, हम ये वीडियो यहीं स्टॉप कर रहे हैं, हमारा simple past tense पूरा हो चुका है। In our next video we are going to learn कि simple past मतलब एक एक्टिविटी जो पास्ट में पूरी हो चुकी है, और पास्ट पर, प्रेजेंट परफेक्ट मतलब भी एक एक्टिविटी जो पास्ट में चालू हुई और प्रेजेंट में आके खत्म हो चुकी है। तो दोनों में डिफरेंस क्या होता है? Though I have explained you, but I'll explain you in a bit better way in our next video. So stay tuned guys, keep smiling, stay safe, thank you and bye bye.